नमस्कार मित्रों आज साल 2020 के सब्तमबर का बार्वा दिन यानी बारा सब्तमबर है वो शनीवार का दिन है शनी को न्याय का देवता माना जाता है वही कुंडली में शनी को दुख का कारक भी माना जाता है आज का विशेश आज अश्वीन महा के क्रिशन पक्ष की दश्मीतिती सुबह चार बज कर तेरा मिनट से शुरू हो रही है इस दिन आदरा नक्षत्र भी रहेगा 12 सब्तमबर 2020 का बारा राशियों का राशी फल इस प्रकार है मेश राशी अनकूल समय का निर्मान होने वाला है आत्मिश्वाश में बहुत कमी के कारण आप स्वाइम फैसला नहीं ले पा रही है अत्या आत्मिश्वाश में वृति के लिए हर रोज सूर्य को जल चड़ाएं वृषव राशी दिन ठील ठाक है आज अतितियों का आगमन की संभावना बन रही है साथ में रिशेदारों के बीच विवाद हो सकता है वहन का परियोग सावधानी से करें भवन कार खाने की मुरमत पर खर्च कर सकते हैं साथ ही पूजा पार्ट में मन लगेगा मित्थुन राशी विवाद चर्चाओं में सफल होंगे विपार पर का समयान विकूल बन रहा है सुख सादनों पर खर्च होगा पुराने निवेर्सिस लाब की संभावना है करक राशी भाई भेनों का साथ मिलेगा वहान क्रै करने का मन बना रहे हैं तो जल्द पूरा होगा परिवारिक सुख मिलेगा सिंग राशी पृतियोगिता प्रिक्षा में सफल होंगे परशाशनी का दिकारियों के लिए स्वयम समय विवस्था वाला है सफेद वस्थू का दान करें आर्थिक सिती में सुधार होगा कन्या राशी दिन की अनुकूलता के चलते लंबे समय से अटके कारियों होंगे पूरे किसी से मन की बात कहने का अफ़सर मिल सकता है विदेश जाने में अब रोध आ सकते हैं तुला राशी उलास उबंग के साथ दिन की शुरुवात के चलते परिवारिक माहोल खुश्णूमा रहेगा किसी के उत्तर का बेसबरी से इंतजार हो रहा है तो उसमें सफलता मिलेगी उत्तर मिलेगा आपको विष्चिक राशी समय रहते कारियों को पूरा करें काम की अधिक्ता रहेगी धन लाब संभावना के बीच व्यर्थ चिंता ना करें भाईयों का साथ मिलेगा धनू राशी मन अशांत रहने के बाद दोपैर के बाद सिर्ता आएगी संतान के प्रती सजग रहेंगे पूंजी निवेश से लाब होगा कारें स्थल पे सह कर्मियों का सहयोग मिलेगा मकर राशी व्यपार में लाब के योग के बीच कोई महतपुन योजना बन सकती है वेवाही प्रस्ताव सफल होंगे कारें स्थल पर करम चारियों के विवाहर से परिशानी होगी धार्मिक रूची में व्रिद्धी होगी कुम्भ राशी आर्थिक पक्ष मजबूत होने के साथ आपके चिर्चडे वेवार से पूरे घर का महौल खराब रहेगा ध्यान रहे अपने वेवार में नर्मी लाएं आप अकेले रह जाएंगे नहीं तो आपको दूसरों की भावनाओं को समझना होगा मीन राशी विवहा योग जातकों के लिए समय अनकूल है परिवारिक यात्रा अनन्द में रहेगी नए मित्र बनेंगे रश्नात्म कारियों में रूची बढ़ेगी जिसके कारण आप नए कारियों में सयोग कर सकते हैं इस परकार मित्रों आज का राशी फल ये है आप सभी का दिन मंगल मैं हूँ जैशी क्रीश जैशी रादे